बहुत सिरे हो सकते हैं ना दो फिल्मों के बीच कॉमन फैक्टर्स निकालने के लिए। एक बहुत इंटरेस्टिंग थ्रेड मिला हमें और दो फिल्में, कॉमन चीज क्या? Women coming together, taking a stand, society से लड़ाई करती हैं। एक फिल्म बनती है 2006 में Nagesh Kukunoor की Dor, और एक फिल्म बनती है कई साल पहले 1987 में, बहुत कुछ बदल देती है, Ketan Mehta की Mirch Masala. Ketan सर, अगर मैं आपकी फिल्मोग्राफी देखूं तो ये आपकी तीसरी फिल्म थी। फर्स्ट फिल्म वाज होली, उसके बाद आपने भवनी भवाई बनाई और उसके बाद आपने Mirch Masala बनाई 1987 में। तो सीड कहाँ से आया था, जेनेसिस क्या था इस फिल्म का?
उस वक्त मैं गुजरात में इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रहा था और काफ़ी गुजरात के अंदर काफ़ी घूमना हो रहा था और उसी दौरान एक गुजराती शॉर्ट स्टोरी मुझे मिली जिसका नाम था अबू मकरानी, जो एक 4 पेज की कहानी थी और उसके ऊपर आधारित ये फिल्म है। पर उसमें जो औरतें काम कर रही थी वो टोबैको फैक्ट्री में, तंबाकू की फैक्ट्री में काम कर रही थी। पर जब मैं ट्रैवल कर रहा था तो देखा कि चारों तरफ मिर्च वहाँ पे बिछी हुई थी गुजरात के अंदर उस वक्त। और सडनली ख्याल आया कि अगर ये टोबैको फैक्ट्री अगर Mirch Masala की फैक्ट्री हो जाती है तो एक वो बहुत ही पोटेंट मेटाफर बन जाता है।
जी जी।
और जब ये दो चीज़ें मिल गई तो उसमें से ये स्क्रिप्ट निकल के आई।
और इस तरीके से एक बहुत बोल्ड फिल्म बनती है 1987 में Mirch Masala.
मुन्नी को सजा धजा कर कहाँ चल दी? शादी ब्याह की तैयारी है?
नहीं, इसे स्कूल में भर्ती कराऊंगी।
क्या कहती है?
मुन्नी को स्कूल में भर्ती करवाएगी।
मुखिया इनकी तो मत मारी गई है, लड़की की जात और पढ़ना लिखना।
कभी देखा है किसी लड़की को स्कूल जाते हुए?
पढ़ लिख कर मेम बनेगी क्या?
सारे लड़कों में एक लड़की।
फिर इससे ब्याह कौन करेगा?
Nagesh, अगर आपकी कई फिल्मों को कई बार देखा जाए तो जो लेयर्स निकलते हैं उनको देखकर लगता है कि एक सेंसिटाइजेशन है जेंडर को लेकर आपकी फिल्म मेकिंग में। अब वो कॉन्शियसली होता है, सबकॉन्शियसली होता है, ये पता नहीं मुझे, लेकिन अगर Dor की बात करूं तो क्या कॉन्शियसली आप एक वुमेन सेंट्रिक फिल्म बना रहे थे?
बिल्कुल, एक्चुअली वो मेरी पहली फिल्म है जो entirely quote unquote woman centric थी।
तो क्या ये सोच कर बना रहे थे ये फिल्म या कहानी ऐसी थी और आपने बना दी फिल्म?
नहीं, दो चीज़ें हैं। मैं हमेशा बस कहानी ढूंढता हूँ और जब it makes sense to me वो फिल्म बनाता हूँ, मेल फीमेल इरेलीवेंट। पर ये 100% ट्रू है कि हर फिल्म में my female protagonists are very strong. Obviously, it's a conscious decision.
तो ये जो Dor है इसका सिरा कहाँ से शुरू होता है?
If you look at the story, एक बहुत ही heroic story है। एक औरत थी केरला में whose husband died और वो सऊदी में था, तो वो she went looking for the other woman who could forgive, the widow who could forgive.
Okay.
Dor's premise. The idea was great, but I didn't know where to go with it till मैं 2005 में नेशनल अवार्ड्स जूरी का मेंबर था और वहाँ पे एक मलयाली फिल्म देखा, पेरुमलकालम करके।
जी।
तो it was the same premise.
Oh.
So obviously उन्होंने वो औरत की स्टोरी का राइट्स लिए and whatever, and they made it.
Yes.
So I was like, damn, beaten to the punch. पर जिस तरह से मैं कहानी बताना चाह रहा था वो एकदम अलग था। But since the Malayali filmmaker had done it, I bought the rights from him, and actually the story is credited to T.A. Razak in Dor. The screenplay, dialogues, everything is mine. I mean, dialogues still my friend Hussein wrote a big chunk of it, but the original story is credited to T.A. Razak, based on a story.
Based on the story.
Yeah, for the simple reason ki he had got there first.
But you knew about the incident.
I knew about the incident.
Okay.
So
That was an accident.
there was an accident, a real lucky accident.
Yeah.
पर जब कहानी लिखने शुरू किया तो it was just one of those organic tales that told itself, and अगर ठीक से याद है तो मैं कुछ 9-10 दिन में लिखा स्क्रिप्ट।
Yeah.